Hello guys, welcome to JK study circle. जैसा कि आप जानते हैं, हमारे इस चैनल पे इकोनॉमिक्स की लेक्चर सीरीज़ चल रही है और आज हमारा टॉपिक है monetary पॉलिसी। और कल हमने जो टॉपिक किया था वो Fiscal पॉलिसी था और आज हम शुरू करने जा रहे हैं monetary पॉलिसी, ये उसी का part-B है। और ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आइए शुरू करते हैं हम अपना टॉपिक monetary पॉलिसी। सबसे पहले जो monetary पॉलिसी है, monetary पॉलिसी को कौन रेगुलेट करता है? Monetary policy is regulated by RBI via two method. ये टू मेथड के थ्रू आरबीआई monetary पॉलिसी को रेगुलेट करता है। फर्स्ट मेथड होता है क्वालिटेटिव और सेकंड होता है क्वांटिटेटिव मेथड। हम सबसे पहले देखते हैं क्वांटिटेटिव मेथड, जिसमें आता है रेपो रेट। रेपो रेट क्या होता है ये आप देखते हैं क्या होता है repo rate. Repo rate is the rate of interest which is levied on short-term loans taken by the commercial bank from RBI. Whenever banks have any shortage of fund, they can borrow it from RBI. ये देखो, जब बैंक हमारे जो कमर्शियल बैंक हैं, जैसे फॉर एग्जांपल लगा लो हम जे एंड के में हैं और जे एंड के हमारा जे के बैंक है, जब इसके पास कभी शॉर्टेज ऑफ मनी हो जाए तो तब ये क्या करता है, ये बारो करता है, मतलब एज अ लोन लेता है आरबीआई से। हम उस जो आरबीआई उसको वो लोन देगा, जो उस पर वो इंटरेस्ट लेगा बैंक से, तो उसको हम बोलते हैं रेपो रेट। एक एग्जांपल और ले लो, हम जैसे बैंक से लोन लेते हैं, बैंक से लोन लेते हैं, बैंक उस लोन पे हमसे इंटरेस्ट लेता है, ठीक है। अब इसी केस में कमर्शियल बैंक जब आरबीआई से लोन लेता है और उस पे जो इंटरेस्ट देता है आरबीआई को, उसको हम बोलते हैं रेपो रेट, ठीक है। और ये अभी जो करंट ये चल रहा है फोर परसेंट पे चल रहा है रेपो रेट, ठीक है। अब नेक्स्ट आ गया हमारा reverse repo rate. Reverse repo rate क्या होता है, ये एग्जैक्टली अपोजिट होता है, ठीक है। अब ये क्या कब होता है, अब फॉर एग्जांपल जब आरबीआई बारो करता है मनी कमर्शियल बैंक से, ठीक है, कमर्शियल बैंक से वो बारो करता है और कमर्शियल बैंक अब आरबीआई से इंटरेस्ट लेते हैं, जो वो मनी डिपॉजिट कराते हैं आरबीआई को, उसको हम बोलते हैं रिवर्स रेपो रेट, ठीक है। जो रिवर्स रेपो रेट होता है वो रेपो रेट से कम होता है, ठीक है, रेपो से कम होता है रिवर्स रेपो रेट, या आप याद रखेंगे। अब हम इसको पढ़ते हैं ये क्या लिखा हुआ है। This is exactly opposite to repo rate. It is the rate which is charged by commercial bank on their surplus fund from RBI. जब बैंक के पास सरप्लस फंड होता है वो डिपॉजिट करता है आरबीआई के पास, आरबीआई उसको उस पर रिवर्स रेपो रेट मतलब देती है, मतलब इंटरेस्ट देती है उसको। RBI uses this tool when it feels there is too much money floating in the banking system. ये आरबीआई कब लेती है बैंकों से पैसे? जब आरबीआई को लगता है कि मनी जो है कमर्शियल मतलब बैंकिंग सिस्टम में बहुत ज़्यादा फ्लोट हो रही है, तो उस मनी को सक करने के लिए आरबीआई बैंकों से बारो करती है, तो उसके बदले उसको रिवर्स रेपो रेट देती है, जो कि अभी प्रेजेंटली ये चल रहा है three point three five percent. अब हमारे अगला आ गया हमारे पास स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। ये क्या होता है? The amount a commercial bank need to maintain in the form of cash or gold or government approved securities bond before providing credit to its customer, it is determined as percentage of NDTL, net demand time liability. ठीक है, statutory liquidity ratio simple word में समझते हैं क्या होता है। स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो क्या होती है? ये एक ऐसी रेशियो होती है जो बैंक को अपने पास मेंटेन करके रखनी पड़ती है। मतलब अगर बैंक किसी को लोन या इंटरेस्ट दे रहा है, उसके पास मतलब जितना बैंक के पास अपना डिपॉजिट है उसमें से कुछ परसेंटेज उसको अपने पास मतलब एक तरह से फिक्स करके रखना पड़ता है। ठीक है, तो वो उसको क्या बोलते हैं हम, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। वो अभी हमारे पास रेट चल रहा है 18.5% का। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं cash reserve ratio. Cash reserve ratio को बोलते हैं सीआरआर। ये अभी इसका हमारे पास रेट चल रहा है 3.0%। ठीक है, सीआरआर क्या होता है? CRR refer to the ratio of cash reserve balances with RBI with reference to bank NDTL to ensure liquidity and solvency of schedule bank. अब क्या कर होता है, सीआरआर होता है ये कुछ अमाउंट होता है जो बैंकों को एक फिक्स करना पड़ता है आरबीआई के पास। ये आरबीआई उनसे क्यों लेती है, ये फिक्स रखती है पैसे? अगर फॉर एग्जांपल कल कोई बैंक सॉल्वेंट हो जाए, ठीक है, मतलब इन सॉल्वेंट हो जाए, तो उसके बाद क्या होगा, अब लोगों का पैसा डिपॉजिट था, अब लोग तो डूब जाएँगे। अब आरबीआई ने सोचा कि लोगों को बचाने के लिए हम कुछ पैसा बैंकों से अपने पास रख लें, और जब अगर कल अगर बैंक फेल हो जाते हैं या कुछ भी होता है उनमें प्रॉब्लम, तो हम वही कैश जो हमने बैंक से सीआरआर के रूप में अपने पास रखी होगी वही उनको कस्टमर को दिए दिए जाएगा। पहले ये होता था कि अगर कोई बैंक मतलब फेल हो जाता था तो जो वहाँ उसके कस्टमर होते थे उनको 1 लाख तक का मिलता था। आपका मुझे पता नहीं, शायद 2 लाख कर दिया गवर्नमेंट ने, पर पहले ऐसा होता था। ये होता है सीआरआर। और अब सबसे अब नेक्स्ट देखते हैं क्या होता है बैंक रेट। ये बैंक रेट ये होता है, ये हम लॉन्ग टर्म के लिए हम देते हैं देते हैं जो 1 ईयर से ज़्यादा बैंक लेते हैं आरबीआई से, उनको हम बैंक रेट के हिसाब से लोन प्रोवाइड करती है आरबीआई। ये रेट है 4.65%।
अगर आपको क्लियरली विजिबल नहीं हो रहा तो मैं साथ लिखता भी जा रहा हूँ, तो ये आप देख सकते हैं। इसके मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा telegram चैनल पे, वो आप देख सकते हैं। telegram चैनल का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। अब बैंक रेट क्या होता है? ये लॉन्ग टर्म बेसिस पे दिया जाता है, ग्रेटर देन वन ईयर के लिए दिया जाता है। Define in section 49 of RBI act 1934। ये सेक्शन 49 में इसको डिफाइन किया गया है आरबीआई एक्ट 1934 में। ये स्टैंडर्ड रेट होता है जो कि आरबीआई प्रिपेयर करती है बाय या रीडिस्काउंट बिल ऑफ एक्सचेंज और अदर कमर्शियल पेपर। मतलब ये एक मतलब एक रेट होता है जो लॉन्ग टर्म बेसिस के लिए होता है। अब इस पे क्या करता है आरबीआई, अगर कमर्शियल बैंक से कोई बॉन्ड खरीदती है तो उसके बदले में वो ये मतलब इस रेट पे वो बाय और सेल करती है आप जो भी बॉन्ड, ठीक है। ये 4.65% है इस वक्त इसका रेट चल रहा है। अब लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, इसको बोलते हैं लैफ, एल ए एफ, ठीक है। ये शॉर्ट टर्म बेसिस के लिए दी जाती है, bank rate long term basis के लिए, और ये शॉर्ट टर्म बेसिस के लिए दिया जाता है। और इसका रेट जो है 3.35% है, ये आप नोट कर लेंगे, ठीक है। Under LAF RBI lend a short term basis bank, short term basis to bank on the security of government bond charges repo rate for it, ठीक है। अब क्या करती है ये शॉर्ट टर्म के लिए आरबीआई इशू करती है जो बॉन्ड या सेल या बाय करती है इनसे, और इस पे अगर वो सेल करती है तो इस पे क्या करती है, इस पे वो रेपो रेट के हिसाब से चार्ज लेती है, जो कि है 3.35%, ठीक है। अब मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, अब ये इंट्रोड्यूस हुआ था 2011 में। ये इनेबल करता है कमर्शियल बैंक को ये बारो कर सकें मनी आरबीआई से, और जब इनके पास लैफ एग्जॉस्ट हो जाए, मतलब लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी जो इनको शॉर्ट टर्म बेसिस पे आरबीआई प्रोवाइड करती थी, अगर लैफ इनके पास एक्सपायर हो गया तो अब ये एमएसएफ से और मनी बारो कर सकते हैं इससे। तो इस इसका जो चार्ज होगा ये होगा 4.65% एमएसएफ का, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं monetary पॉलिसी में। अब ये दो किस्म की होती हैं, एक होती है एक्सपेंशनरी और एक होती है कॉन्ट्रैक्शनरी। एक्सपेंशनरी को बोलते हैं चीप मनी और कॉन्ट्रैक्शनरी को बोलते हैं डियर मनी। अब देखो <clears throat> एक्सपेंशनरी जो चीप मनी है, ये ये पॉलिसी एक्सपेंशनरी पॉलिसी कब यूज़ करते हैं? एक्सपेंशनरी पॉलिसी उस वक्त यूज़ होती है जब हम देखते हैं कि मार्केट में जो मनी है मतलब कम सप्लाई हुई हुई है। अब मतलब एक रिसेशन का फेस मार्केट जो फेस कर रही है, तो उस उस वक्त हम यूज़ करते हैं एक्सपेंशनरी पॉलिसी। तब हम क्या करते हैं, मनी को इंजेक्ट करते हैं इकोनॉमी में। ये लिखा हुआ है money is injected in the economy. अब देखो, अब रिसेशन का पीरियड है, अब इसमें एक चीज़ हम और करेंगे, लोन जो होंगे हम चीपर कर देंगे, सस्ते करेंगे कि लोग हमसे बाय कर सके। यही किया है बाय मेकिंग लोन चीपर। ये किस पीरियड में होती है? जनरली डन इन रिसेशन और स्लो डाउन फेज में ये एक्सपेंशनरी पॉलिसी यूज़ होती है। और उसके बाद कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी कब हम यूज़ करते हैं? कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी को हम डियर मनी बोलते हैं। जब हम देखते हैं मार्केट में मनी की मतलब सप्लाई बहुत ज़्यादा है, अब हमने वहाँ से सक कर रही है मनी, तब हम कंट्रैक्शनरी पॉलिसी यूज़ करते हैं। यही है money is sucked from the economy. फिर सेकंड, इसमें क्या करते हैं, सेकंड में उसमें लोन हम चीपर करते थे, इसमें लोन हम एक्सपेंसिव करते हैं, मोर लोन एक्सपेंसिव करते हैं। और ये कब होता है? ये इन्फ्लेशन के पीरियड में हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसी के साथ हमारा part-B भी ख़त्म हो गया, monetary policy. और ये मतलब एक टॉपिक हमने फुल कंप्लीट कर लिया, फिजिकल एंड monetary policy, जो आपके सिलेबस में मेंशन था। अब हम कल नया टॉपिक शुरू करेंगे, तो तब तक के लिए good bye, best of luck. अगर हाँ, अगर आपको हमारा ये चैनल अच्छा लगता हो या हमारी ये वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें, ताकि बाकी बच्चों की भी हेल्प हो सके और हमें भी मोटिवेशन मिलती रहे। तब तक के लिए good bye, best of luck.